करोफा का मामला यह तो बुरका सीरियस मामला है पिरोफा वाले में पुलीच को परशा शंथ को और मुख्यमंंत्री को पहले से इस बात की जानकारी थी कि अगर समय रहते इन सब से जाकर के बात नहीं की गी और इसको बात चीत के माद्धन से इसका कोई समाधान ना निकाला गया तो फिर ये किसी भी तरह का उगरूप धर्ण कर सकता इन्होंने ना किसी से बात करी ना इस बात के लिए कोई किसी की जुम्मेवारी लगाई भी आप दोनों गुर्पों से जाकर के बात करो इनको आसरम के लोगों से भी बात करनी चाहिए थी और इनको आरियस समाज के लोगों से भी बात करनी चाहिए थी कि कोड का आदेश है और कोड के आदेश के मताबिक अगर आप जाकर के बात चीत करते तो सो फिस्ती कोई ना कोई रस्ता निकलता इन्होंने किसी से बास्चित निगरी आज की हमारी मौजुदा सरकार्टों केवल मातर एक काम में लगी हुए किस परदेश को किस तरह से लूटा जाए किस परदेश की बेशम किमती जमीन को किस तरह से बड़े बिल्डरों को सौंख करके किसान को बर्बाद किया जाए